हेलो फ्रेंड्स आइम प्रीती वेलकम बैक टू मैं चैनल ये वीडियो हमारे किनारी बजार शॉपिंग वीडियो का पार्ट टू है अगर अब इतक आपने पार्ट वन नहीं देखा है तो प्लीज जाके देखिए उसमें बहुत सी अच्छी अच्छी चीजे मैंने शॉपिं करते हैं सबसे पहले मैंने जिस शॉप से शॉपिंग करी है उस शॉप का नाम है राजधानी मोती सेंटर यहां पर आपको काफी सस्ते में बहुत सारी अच्छी मोतियां मिल जाएंगी तो सबसे पहले मैंने लिया है यहां पे गोल्डन बीट्स इसमें टोटल 24 लडिया है और यह 100 रुपीज का पूरा लच्छा है और इसका शाइन देखे कितना सुन्दर है और यह बहुत अच्छा लगता है देखने में और मैंने लिया है यह वाइट बीट्स यह भी 24 लडिया है और इसका भी प्राइस 100 रुपीज लच्छा है और मैंने आपे लिया है यह और इसमें 12 लडिया है आप चाहें तो इसमें बड़ा भी ले सकते हैं वो 160 का होगा और इसमें 24 लडिया होंगी ये कलर मुझे बहुत अच्छा लगा इसलिए मैंने इसे लिया वहाँ पे और भी कलर में आपको मिल जाएंगे और साथी मैंने ये ये लाइट ब्लू कलर की भी बीट्स लिया है इसका भी प्राइज 80 रुपीज पर लच्छा है इसमें टोटल 12 लडिया है वहाँ पे बहुत सारे सुन्दर सुन्दर कलर आपको मिल जाएंगे बीट्स के लिए और बहुत ही कम रेट में आपको ये सब मिल जाएगा वहाँ पर राजधानी मोती सेंटर शॉप से मैंने इस बार इतनी ही शॉपिंग करी है और आप भी वहाँ पर जाके शॉपिंग कर सकते हैं या फिर उनसे वाटसप कॉंटेक्ट करके कोरियर करवा सकते हैं ये देखिए इस शॉप का व्यू है ये वहाँ पर आपको बहुत सी वेराइटी की बीट्स मिल जाएंगे और नेक्स मैंने इस शॉप से शॉपिंग करी है उस शॉप का नाम है निउस अताबदी फैशन वहाँ से मैंने सबसे पहले लिया है ये पॉमपम ये पॉमपम थोड़े बड़े साइज के हैं और थ्री कलर्स में है रेड, ओरेंज और यलो इसका कलर बहुत अच्छा लग रहा था और ये बहुत ही ब्राइट है और बहुत ही सुन्दर है इसलिए मैंने इसको लिया ये 100 रुपीज का पैकेट है और इसमें बहुत सारे पॉमपम है और अब मैंने वहाँ से लिये ये मेटल के बेल्स इसका प्राइस 50 रुपीज पर पैकेट है ये बेल्स बहुत ही अच्छे है इसको ही लाने पर इसे साउंड भी आती है और ये बहुत ही अच्छी क्वालिटी के बेल्स है और 50 रुपीज में बहुत सारे है और अब मैंने आपे लिये ये दो पैरिट्स ये 30 रुपीज पर पैर हैं आप चाहें तो सिंगल भी ले सकते हैं आपको माप पर बहुत सारे टोईज मिल जाएंगे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के और अब मैंने आपी लिये ये शुबलाब ये बुडन से लिखा हुआ है ये 50 रुपीज पर पैकेट है आपको मापे बहुत सारी अलग-अलग डिजाइन की होम डेकुरेशन चीज़े मिल जाएंगी अलग-अलग प्राइस रेट के हिसाब से ये देखिए मैंने आपे ये शुबलाब का जो साइन होता है वो भी लिया है ये 15 रुपीज पर पीस है आप चाहें तो 20 के अगॉर्डिंग ले सकते हैं वहाँ पर ऐसी चीज़े ब्राइट ब्राइट कलर्ज में बहुत सारी मिल जाएंगी आपको और अब मैंने आपे लिये ये छोटे-छोटे गणेशा ये 10 रुपीज पर पीस है ये मुझे बहुत सुन्दर लगे इसलिए मैंने इसको लिया है और अब मैंने आपे लिये हैं ये लेसिस वाले रिंग्स ये वहाँ पर बहुत ही जादा मिल रहे थे ये आपको किसी भी लोकल शॉप से मिल जाएगा और ये बहुत ही सुन्दर लगते हैं देखने में और इससे बहुत सारी डेकुरेशन्स की जा सकती है ये आपको छोटे साइज में बड़े साइज में मिल जाएगा पर इसमें अटलीस्ट आपको 10 पीसिस एक साथ लेने होंगे तब ही वो लोग आपको पीसिस के अकॉर्डिंग देंगे इसलिए मैंने भी इसको 10 पीसिस लिया है और इसके साथ ही मैंने यापे दो बड़े रिंग्स भी लिये हैं ये 20 रुपीस पर पीस है और अब मैंने यापे लिये ये मल्टी कलर के रिबन फ्लावर्स ये आपको किसी भी लोकल शॉप से मिल जाएगा वहाँ पर ये 50 रुपीस का पैकेट है और अब मैंने यापे लिये हैं ये स्टोन्स ये स्टिकर स्टोन्स हैं ये 2020 के पैकेट हैं सिल्वर और वाइट वाले और ये फ्लावर वाला 30 रुपीस का पैकेट है ये मैंने बिग स्टेशनरी शॉप से लिया है अब मैं आपको जो भी दिखाऊंगी हो वो मैंने एक पर्टिकॉलर शॉप से लिया है शॉप का नाम है बिग स्टेशनरी और अब मैंने या पे लिया है पफी मैसे स्टिकर्स इसके स्टिकर्स बहुत ही अच्छे लगे और इसका फॉंट मुझे बहुत अच्छा लगा इसलिए मैंने इसको लिया यह 50 रुपीज का पैकेट है, वहाँ पर आपको इसी तरीके से और भी डिजाइनर स्टिकर्स मिल जाएंगे और अब मैंने लिया है ये मिनी वुडन क्लिप्स, ये मुझे बहुत टाइम से चाहिए था, ये मुझे 50 रुपीज का पैकेट मिला, ये मिनी मिनी वुडन क्लिप्स बहुत क्यूट लगते हैं देखने में, इसके साथ एक रोप भी फ्री है, इसका मैं आपको बहुत अच्छ इसका मैं बहुत अच्छा DIY आपको बना कर दिखाऊंगी, और अब मैंने वहाँ से लिया है ये फोम शीट्स का पैकेट, ये मुझे 60 रुपीज का पैकेट पड़ा और इसमें टोटल 10 शीट्स हैं, काफी सस्ता मिल गया मुझे ये वहाँ पर, और साथ में मैंने लिया ये लिटर शीट का पैकेट, ये 60 रुपीज का पैकेट है और इसमें 10 शीट्स हैं, वैसे नॉमली ये लोकल शॉप्स पर 10 रुपीज की पर शीट्स पड़ती है, इसलिए मुझे ये काफी सस्ता पड़ा और इसमें बहुत ही सुन्दर सुन्दर ब्राइट कलर्स हैं, आप ये 50 रुपीज का पैकेट है, आप इसमें कलर्स देखे, कितने ब्राइट कलर्स हैं, और कितने सुन्दर लग रहे हैं, बहुत जादा शाइन कर रहे हैं, इससे बहुत सारी सुन्दर चीजे बनाई जा सकती हैं, जैसे कार्ड्स, क्राप बुक्स, आप भी वहाँ पर जाकर इस रेट में शॉपइंग कर सकते हैं, और अब मैंने आपे लिए ये कलर्फुल एफूर साइज शीट्स, ये मुझे 30 रुपीज का पैकेट पड़ा, और इसमें टोटल 20 शीट्स हैं, और बहुत ही जादा ब्राइट कलर्स हैं, और बहुत ही जादा सुन्दर लग रहे हैं अब मैंने आपे लिए ये पैटन पेपर्स, ये मुझे 60 रुपीज का पैकेट मिला, ये मल्टी का सेट है, इसमें टोटल 10 शीट्स हैं, डिफरेंट डिफरेंट पैटन्स की, इसमें देखिए बहुत ही सुन्दर सुन्दर पैटन्स हैं, इसका यूज बहुत अच्छा हो जाता है, और वैसे लोकल शॉप पे पैटन पेपर 10 रुपीज पर शीट मिलती है, वहाँ पर काफी कम रेट में बहुत अच्छी चीजें मिल जाएंगी आपको, वहाँ पर लाइन से बहुत सारी स्टेशनरी शॉप से हैं, तो आप भी महाँ पर जाके शॉपिंग कर सकते ह अब मैंने आपे लिया ये फैब्रिक शीट, इस शीट के पीछे ग्लू होता है, जिससे ये बहुत अच्छे तरिकी से स्टिक हो जाता है, मेरे मिनियेचर डियावाइज में मैंने इसका यूज बहुत जादा किया था, अगर आपने नहीं देखे हैं वो वीडियो तो प्ली इसकी मुझे जरुवत बहुत जादा थी, वहाँ पे आपको बहुत सारे डिजाइन के स्टेंसिल मिल जाएंगे, मैंने सिर्फ दो परचेस किया है, 30 रुपीज पर पैकेट, ये देखिए, ये प्लास्टिक माटेरियल में है, आप इसको पेंट करके बहुत अच्छा ये डिजाइनस आपको वहाँ पे मिल जाएंगे, अब मैंने आपी लिया ये होट ग्लू स्टिक का पैकेट, इसमें टोटल 36 स्टिक्स हैं, और ये 210 का पैकेट है, वहाँ पर 190 का भी था, पर हमने 210 वाला लिया, क्योंकि आप अच्छी क्वालिटी का लेते हैं, तो उसमें ग्लू की क्वालिटी भी अच्छी होगी, ये फिर भी मुझे काफी चीप रेट में वहाँ पे मिल गया, क्योंकि लोकल शॉप्स पर ग्लू स्टिक का प्राइस 10 रुपीज पर स्टिक होता है, इसलिए आप भी वहाँ पर जाकर कम रेट में अच्छी क्वालिटी की काफी सस्ता मिल गया मुझे ये, आपको मापे और भी कलर मिल जाएंगे, अब मैंने या पर लिया है A4 साइज के प्रिंटिंग शीट्स, इसमें टोटल 500 शीट्स हैं और 160 का है ये सिर्फ, इसको मैंने नॉमली घर के यूज और रफ ड्रॉइंग्स वेगरा के लिया है, इस वीडियो को हमें टू पार्ट्स में डिवाइट करना पड़ा, जस्ट बिकॉज वीडियो की लेंध काफी बड़ी हो रही थी, इस बर मैंने काफी ज़्यादा शॉपिंग करी थी, अगर आपने हमारी पहली वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज जाके देखिए, उस वीड शेर कीजे और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजे, बेल आइकन को दबाएए ताकि अगली वीडियो आपको असानी से मिल सके, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक लिए, बाई बाई गाईस, टेक केर कर दो सकते हैं